नमस्कार, मैं गौतम और आप देख रहे हैं gautamfarming चैनल। आज आप इस चैनल पर जानेंगे कि दिसंबर माह में राई सरसों में लगने वाले प्रमुख कीटों के बारे में और उसका नियंत्रण कैसे करें। अगर आप इस चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि अगली वीडियो की सही जानकारी आपको मिल सके। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर करें। सारी जानकारी इसी चैनल पर, तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंतिम तक जरूर देखें। किसान भाई, राई सरसों में कई तरह के कीट लग जाते हैं जिससे फसल खराब हो जाती है। नतीजन किसानों को भारी नुकसान झेलना पड़ता है। अब ऐसे में सवाल यह उठता है कि ऐसा क्या किया जाए जिससे फसल में कीट न लगे। तो आइए किसान भाई, आज हम आपको बताते हैं कि राई सरसों की खेत में क्या ऐसा करें कि उसमें कीट न लगे और फसल भी नष्ट न हो। तो इसका पहला कारण है किसान भाई aphid, इसे चेपा भी कहते हैं। ये कीट रस चूसते हैं जिससे पौधा कमज़ोर हो जाता है। नतीजन पौधे का सही तरह से विकास नहीं हो पाता है और फसल की उत्पादकता प्रभावित हो जाती है। नियंत्रण के लिए फसल की बुआई समय पर करें किसान भाई। नाइट्रोजन उर्वरक का अत्यधिक प्रयोग से बचें। यदि खेत में इसका हमला अधिक दिखता है तो Thyomithaxm 25% W G 50 ग्राम प्रति एकड़ 200 लीटर पानी में घोलकर इसे छिड़काव करें। दूसरा है किसान भाई पेंटेड बग। यह अंकुरण अवस्था और परिपक्वता अवस्था में फसल को नष्ट कर देता है और रस को चूसता है। नतीजन फसल सूख जाते हैं। नियंत्रण के लिए इसकी बुआई से तीन से चार सप्ताह बाद सिंचाई करने से कीटों की संख्या कम करने में मदद मिलती है। यदि इसका हमला खेत में दिखे तो मैलाथियान 400 मिली प्रति एकड़ में स्प्रे करें। और अगला है किसान भाई लौ सूंडी। ये युवा लार्वा पत्तियों को खाते हैं जिसे पूरी तरह से नष्ट कर देते हैं। नियंत्रण के लिए यदि खेत में इसका हमला दिखा तो मैलाथियान पाँच परसेंट डस्ट पंद्रह किलोग्राम या डाइक्लोरोवस 200 मिली को 100 से 125 लीटर पानी में मिलाकर स्प्रे करें। अगला है किसान ब्लाइट भी कहते हैं। तने, शाखाओं, पत्रक और फलियों पर विकसित बिंदी जैसी शरीर वाले गहरे भूरे रंग के धब्बे इस कीट के लक्षण के प्रमुख कारण है। अधिक प्रकोप होने पर तथा तनी फली मुरझा जाते हैं। इसके नियंत्रण में खेत के लिए प्रतिरोधी किस्मों का उपयोग करें और रोग लगने पर इंडोफिल एम पैंतालीस, डाइथेम पैंतालीस भी कहते हैं, या कैप्टन 260 ग्राम 100 लीटर पानी मिलाकर प्रति एकड़ में स्प्रे करें। यदि आवश्यकता हो तो 15 दिन के अंतराल पर छिड़काव को दोहराएँ ताकि उभर ना पाए और नष्ट हो जाए।
और अगला है किसान भाई डाउनी मिल्डू। पत्तियों के निचले सतह पर सफ़ेद रंग की वृद्धि इसके लक्षण है। साथ ही इसकी पत्तियाँ हरे से पीले रंग के रूप में लेने लगती है। किसान भाई इसका नियंत्रण के लिए फसल की बुआई से पहले पिछली फसल के मलबे को नष्ट जरूर कर दें। इंडोफिल एम पैंतालीस या चार सौ ग्राम को 150 लीटर प्रति एकड़ में मिलाकर 15 दिनों के अंतराल पर चार बार स्प्रे करें। और अगला है किसान भाई सफ़ेद रतुआ, वाइट रस्ट इसे भी कहते हैं। पत्तियों, तनों और फूलों पर सफ़ेद दाने दिखाई देने इसका प्रमुख लक्षण है। साथ ही प्रभावी हिस्से में सूजन जैसी दिखती है। संक्रमण के कारण फूल बांझ हो जाते हैं। यदि खेत में इसका हमला देखे तो मेटाक्लिक्स आठ परसेंट प्लस मैंकोजेब चौंसठ परसेंट दो ग्राम प्रति लीटर पानी में स्प्रे या कॉपर ऑक्साइड 25 ग्राम प्रति लीटर पानी में स्प्रे करें। यदि आवश्यकता हो तो 10 से 15 दिन के अंतराल पर छिड़काव को। तो किसान भाई ये सब सावधानियां बरत कर आप अच्छी उपज ले सकते हैं और ज़्यादा आय प्राप्त कर सकते हैं। तो किसान भाई आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट ज़रूर करें। अगर पसंद आई है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।